Urinal लगाने का परिचय। इस कक्षा में हम जानेंगे कि urinal कैसे स्थापित किए जाते हैं। ये तो हमें मालूम ही है कि किसी फिक्सचर को उसके सभी भागों सहित पानी की सप्लाई के साथ जोड़ने ताकि उसे इस्तेमाल में लाया जा सके को उसकी स्थापना कहते हैं। आपका एक बार फिर स्वागत है। Urinal क्या होता है? इसकी स्थापना के लिए कौन से औजार व सामग्री की जरूरत होती है? इसे कैसे लगाया जाता है? ये पुरुषों के लिए एक विशेष प्रकार का मूत्रालय होता है। इसका आकार बर्तन जैसा होता है, जिसे ड्रेनेज तथा ऑटोमेटिक या हाथ से चलाने वाले फ्लश से जोड़ा गया होता है। इनमें से अधिकांश शौचालय जैसे ही काम करते हैं, अर्थात मूत्र को पानी के साथ नाली में बहा देते हैं, जहां से वो साइल पाइप में चला जाता है। इस पाइप यहां साफ ताजा पानी लेकर आता है और दूसरा पाइप गंदगी मिश्रित पानी ले जाता है। सब जरूरी औजार इकट्ठा कर लें। हमें जरूरत पड़ेगी हेक्सा आरी, स्पैनर, बिजली से चलने वाली ड्रिल, पेचकस, हथौड़ी, छेदक, स्पिरिट लेवल तथा नापने वाली टेप की। जिस सामग्री की जरूरत पड़ेगी वो है गंदगी के लिए चलनी silicon sealant, 50 millimetre PVC pipe, PVC elbow, पेच, रोल प्लग, एक जोड़ी urinal clamps, PVC solvent cement, spout, chalk, pencil, पंद्रह बी मिलीमीटर लचीला होस पाइप। Urinal लगाने की विधि। आइए अब देखें कि urinal को किस प्रकार स्थापित किया जाता है। आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको क्रमानुसार urinal स्थापना की प्रक्रिया दिखाई जाएगी। जब निर्माण कार्य पूरा होने का हो उस समय urinal लगाए जाते हैं।
तैयार फर्श से 1327 मिलीमीटर की ऊंचाई पर पानी की सप्लाई का पॉइंट तथा उसके प्रवाह पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए एक एंकल वाल्व रखा जाता है। एंकल वाल्व urinal से अधिक ऊंचाई पर होता है। हर urinal का अपना अलग एंगल वाल्व होना चाहिए तथा एक urinal से दूसरे urinal की दूरी 700 मिलीमीटर अथवा 27 सेंटीमीटर हो। आइए अब urinal का लगाना शुरू करें। सबसे पहले काम के सब औजार इकट्ठा कर लें, जैसे हक्सा आरी, स्पैनर, ड्रिलिंग मशीन, पेचकस, हथौड़ा, छेदक, स्पिरिट लेवल तथा नापने वाली टेप। इस काम के लिए इन सामग्री की भी जरूरत पड़ेगी। एक urinal, गंदगी के लिए छलनी, सिलिकॉन सीलेंट, 150 millimetre PVC pipe, PVC elbow, पेच, रोल प्लग्स, एक जोड़ी urinal clamps, clamp, PVC solvent cement, spout, chalk, pencil और 15 मिलीमीटर की होस पाइप। पहले जहां urinal लगाना हो वहां दीवार के कोने से 35 सेंटीमीटर की दूरी पर माउस रिंग टेप से नापकर रंगीन चौक से निशान लगा ले। उठे हुए चबूतरे से पैंसठ सेंटीमीटर की ऊंचाई पर भी एक निशान लगाए। अब स्पिरिट लेवल की मदद से पैंसठ सेंटीमीटर के निशान के साथ साथ एक समानांतर रेखा खींचें। फिर 35 सेंटीमीटर वाले निशान से पहले खींची समानांतर रेखा को काटती हुई एक खड़ी रेखा खींचें। खड़ी व समानांतर रेखाओं को रंगीन चौक की मदद से गहरा बना दें। अब आपके पास एक बिंदु है, काटन बिंदु, जहां ये रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं। urinal का तल चबूतरे से पैंसठ सेंटीमीटर ऊंचा होना चाहिए।
अब urinal के दोनों ओर तथा तल के रिम के मध्य में निशान लगाएँ। अब दीवार पर लगाए बिंदु पर urinal इस प्रकार रख दें कि urinal का मध्य बिंदु दीवार पर लगे। काटन बिंदु पर आए और आजू बाजू के बिंदु समानांतर रेखा के साथ साथ हो। समानांतर सीध को स्पिरिट लेवल से जाँच लें। Urinal की कुल ऊंचाई नापने के लिए urinal के ऊपर दीवार पर भी निशान लगा दें। ये भी जाँच लें कि दोनों क्लैंप एक से हो। अब एक क्लैंप को urinal के छिद्र पर रखकर urinal के ऊपरी बिंदु व urinal में रखें। व urinal में रखे क्लैंप के ऊपरी छेद को नाप लीजिए। यहाँ ये 18 सेंटीमीटर है। Urinal के पीछे रंगीन चौक से निशान लगा लें तथा इसे दो बराबर भागों में इस तरह बाँध लें कि दोनों ओर दो दो क्लैंप छिद्र आए। अब क्लैंप छिद्र में रखे ऊपरी छेद तथा इस बांधती हुई रेखा के बीच की दूरी को नाप लीजिए। ये 6 सेंटीमीटर है। क्लैंप छिद्रों के केंद्रों के बीच की दूरी को भी नाप लें, जो कि स्वाभाविक ही 12 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब इस नाप को दीवार पर ले लें। Urinal की कुल ऊंचाई के निशान से एक 18 सेंटीमीटर लंबी खड़ी रेखा खींचें। खड़ी रेखा पर इस बिंदु से रेखा के दोनों ओर 6 सेंटीमीटर नाप लें। खड़ी रेखा के दोनों ओर बिंदुओं पर क्लैंप लगाने के लिए छेद किए जाएँगे। अब इनमें से एक बिंदु पर ड्रिल मशीन से छेद करें। इसमें रोल प्लग लगाएँ।
छेद में से बाहर निकले फालतू रोल प्लग को हैक्सा आरी द्वारा काट दें। क्लैंप के ऊपरी छिद्र में पेच लगाकर क्लैंप को दीवार पर पेचकस की मदद से लगा दें। हथौड़े तथा कील द्वारा क्लैंप के निचले छेद में से निशान लगा लें। क्लैंप को हटाकर निशान को गहरा कर दें और इस निशान पर ड्रिल मशीन द्वारा छेद कर दें। फिर छेद में रोल प्लग डालकर उसे हथौड़े की मदद से बैठा दें। छेद से बाहर निकले फालतू रोल प्लग को हक्सा आरी द्वारा काट दें। अब क्लैंप के निचले छेद में पेच लगाकर पेचकस से कस दें। अब urinal को क्लैंप में रखकर देखें कि ठीक से फिट हुआ या नहीं। अब दूसरा क्लैंप भी पहले लगाए निशान पर लगाएँ। फिर स्पिरिट लेवल की सहायता से देखें कि दोनों क्लैंप सीधे तो हैं। अब क्लैंप के ऊपरी छेद में से दीवार पर निशान लगा दें। फिर टेप से इस निशान तथा पहले लगाए क्लैंप के बीच की दूरी को जांच लें। ये 12 सेंटीमीटर होनी चाहिए। नाप ठीक है तो निशान पर ड्रिल मशीन द्वारा छेद कर दें। छेद में रोल प्लग डालकर हथौड़े से लगा दें तथा फालतू रोल प्लग को हैक्सा आरी से काट दें।
अब क्लैंप के ऊपरी छेद में पेचकस द्वारा पेच कस दें। क्लैंप के निचले छेद में से दीवार पर निशान लगाएँ और क्लैंप को हटाकर निशान को गहरा कर दें। ड्रिल मशीन से इस निशान पर छेद कर दें। हथौड़े से इस छेद में रोल प्लग बिठा दें और छेद से बाहर निकले फालतू रोल प्लग को हक्सा आरी से काट डालें। अब क्लैंप के निचले छेद में पेचकस की मदद से पेच लगाकर कस दें। अब दीवार पर लगे दो क्लैंपों पर urinal को लटका दें। अब कचरे की छलनी लेकर उसके निचले रिम पर सीलन गन द्वारा सिलिकॉन सीलन लगा दें। अब इस कचरे की छलनी को urinal के ड्रेन छिद्र में रख दें। urinal के नीचे कचरे की छलनी के थ्रेड एंड भाग पर रबर वाशर लगाएँ। और इस वाशर तथा urinal के बीच में सिलिकॉन सीलन लगा दें।
ताकि आगे चलकर लीकेज ना हो। अब इस थ्रेडेड भाग की निचली ओर एक गैस्केट रिंग लगाकर छलनी को कस दें। Urinal के ऊपरी रिम के एक दशमलव तीस सेंटीमीटर ऊपर स्पाउट रखकर स्पाउट के दो छेदों में से निशान लगाएँ। स्पाउट हटाकर दोनों निशानों पर ड्रिल मशीन की मदद से छेद कर दें। अब स्पाउट के छेदों में पेच रखकर दीवार के साथ उन्हें पेचकस से कस दें। अब urinal को पानी की सप्लाई से जोड़ें। इसके लिए स्पाउट के इनलेट छेद में लचीले होस पाइप का छोर जोड़कर उसे स्पैनर से कसें। एंकल वाल्व खोल देने पर स्पाउट में से urinal को साफ पानी की सप्लाई होने लगेगी। आइए अब हम ड्रेनेज पाइप लगाएँ। ड्रेनेज पाइप को दीवार पर रखकर पेंसिल से दो निशान लगाएँ। जहाँ क्लैंप स्क्रू किए जाने हैं।
इन निशानों पर ड्रिल द्वारा छेद कर लें। और फिर दोनों छेदों में रोल प्लग डालकर हथौड़े से लगा दें। तथा बाहर निकले फालतू रोल प्लग को हेक्सा आरी से काट दें। अब दीवार पर हाथ में पकड़े पाइप और urinal के नीचे लगी कचरे की चलनी के थ्रेडन भाग के बीच की दूरी नापकर पाइप को काट लें। ध्यान दें कि पाइप के छोर पर एक एल्बो है। पाइप के दूसरे छोर पर दूसरी एल्बो रखें। इस एल्बो के अंदर एक और पीवीसी पाइप रखें। और जितना चाहिए उतना पाइप काट लें। अब नापकर एक और पीवीसी पाइप काटें। जो कि पहली एल्बो के अंदर जाएगा। फिर सब पाइपों व फिटिंग्स पीवीसी सॉल्वेंट सीमेंट से जोड़ दें।
अब इस ड्रेनेज पाइप के एक छोर को urinal के नीचे लगी चलनी के थ्रेडन भाग पर लगा दें और पाइप के दूसरे छोर को दीवार पर क्लैंप कर दें। क्लैंप छिद्रों में पेंच लगाकर पेचकस से कस दें। वाह, हम urinal लगाने में सफल रहे। आशा है आपको एक कक्षा रुचिकर लगी होगी। धन्यवाद। आइए अब हम 10 आसान चरणों में दोहरा लेते हैं। जहाँ urinal लगाना हो वहाँ दीवार पर निशान लगा लें। फिक्सचर की भी जाँच कर लें। इन नापों को दीवार पर अंकित करें। दीवार पर लगे निशानों को गहरा कर ड्रिल कर लें। दीवार पर किए छिद्रों में क्लैंप लगाएँ। क्लैंपों में urinal को बिठाएँ। urinal के छेद में कचरे की चलनी रखें। urinal के ऊपरी रिम के ऊपर स्पाउट लगा दें। पानी की सप्लाई वाले एंकल वाल्व को लचीले होस पाइप से जोड़ते हुए स्पाउट को कनेक्ट करें। ड्रेनेज पाइप लगा दें।
काम के लिए जिस औजार की जरूरत हो वही इस्तेमाल करें, वरना पानी की सप्लाई लाइन को नुकसान हो सकता है। काम होने के तुरंत बाद औजार उठाकर एक तरफ रख दें। उन्हें फर्श पर ना छोड़ो, क्योंकि आप खुद या कोई और लड़खड़ा कर गिर सकता है। जाने से पहले काम वाली जगह को साफ सुथरा करके जाएं। अब आप urinal, उसके उद्देश्य तथा स्थापना की विधि के बारे में भली भांति जान गए हैं। यूं ही बढ़िया काम करते रहिए, आपकी मेहनत जरूर रंग लाएगी। धन्यवाद।